नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Sarkari Today News के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है क्योंकि दिसंबर 2022 के महीने में आ चुकी है बम्पर भर्तियां। जी हां दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बम्पर भर्तियों के बारे में जो कि दिसंबर 2022 की नई भर्तियां हैं। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं छियासी हजार पदों पर यह भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। तो दोस्तों यहां पर छियासी हजार पदों पर नई भर्ती की सूचना जारी हो चुकी है जो कि ऑल ओवर इंडिया की भर्ती है, यानी कि पूरे भारत से आवेदन मांगे जा रहे हैं। तो दोस्तों अगर आप भारत के किसी भी राज्य या जिले में आप रहते हैं तो आप सभी कैंडिडेट जो हैं मेल फीमेल लड़के और लड़कियां आवेदन कर सकते हैं इन भर्तियों के लिए, जो कि ये सरकारी नौकरियां हैं, Government Job है। जी हां दोस्तों, Government Job है, सरकारी नौकरी है जो कि post office, railway, SSC, bank, police, army, इन सभी सरकारी डिपार्टमेंट से भर्तियों की सूचना जारी हो चुकी है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन आउट हो चुके हैं। तो दोस्तों हम आपको आज के इस वीडियो में इन तमाम भर्तियों की जानकारी देंगे स्टेप बाय स्टेप। वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा और आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा और रोजाना इसी प्रकार सरकारी भर्तियों की जानकारी सबसे पहले पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा दबा करके, ताकि अगली वीडियो नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके, और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं दिसंबर 2022 के महीने की बम्पर भर्तियों के बारे में। जी हां दोस्तों, यहां पर छियासी हजार से अधिक पदों पर नोटिफिकेशन का जारी हो चुका है नोटिफिकेशन सरकारी डिपार्टमेंट की तरफ से। और दोस्तों यहां पर जो एज लिमिट है 18 से 50 साल तक की एज लिमिट के कैंडिडेट्स जो हैं अप्लाई कर सकते हैं। यहां पर ज्यादातर जो भर्तियां निकाली जा रही है दोस्तों बिना परीक्षा के बिल्कुल सीधी भर्तियां हैं। वहीं दोस्तों ऑल इंडिया की भर्ती है, मेल फीमेल सभी कैंडिडेट्स जो हैं अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए अन्य सभी जानकारी के लिए सीधा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चलते हैं, जहां पर हम आपको तमाम भर्तियों की पूरी जानकारी देंगे। दोस्तों ये रही हमारी ऑफिशियल वेबसाइट जो कि इंडिया की नंबर वन एजुकेशन वेबसाइट है, Sarkari Today News dot com. यहां पर आपको दोस्तों रोजाना सरकारी नौकरी की जानकारी सबसे पहले दी जाती है, तो यहां पर आप जाकर के तमाम भर्तियों की जानकारी ले सकते हैं और अप्लाई भी कर सकते हैं। वहीं दूसरे नंबर की जो वेबसाइट है वो है neo worldtech dot co dot in. यहां पर भी आपको रोजाना सरकारी नौकरी की जानकारी सबसे पहले दी जाती है। तो दोस्तों सबसे पहले नंबर की जो भर्ती निकल कर आ रही है वो है पोस्ट ऑफिस की बम्पर वैकेंसी। जी हां दोस्तों, यहां पर एमटीएस, पोस्टमैन, मेल गार्ड, इन सभी तमाम पदों पर नोटिफिकेशन जारी हो चुका है पोस्ट ऑफिस के डिपार्टमेंट से और आवेदन ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। ठीक है, सिलेक्शन का जो प्रोसेस है वो केवल मेरिट का आधार है, यानी कि दोस्तों ना तो आपकी परीक्षा होने जा रही है ना ही कोई आपका इंटरव्यू होगा, सीधी भर्ती है। सैलरी आपको अठारह हजार से इक्यासी हजार रुपये प्रति माह मिल रही है। एज लिमिट जो है अठारह से चालीस साल है। आयु सीमा में छूट है सरकार के नियम अनुसार। आवेदन शुल्क जो है जनरल ओबीसी के लिए सौ रुपये है, एससी एसटी के लिए बिल्कुल फ्री है और पेमेंट आपको ऑनलाइन करना होगा जनरल ओबीसी के कैंडिडेट्स को सौ रुपये का। ठीक है, वहीं एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है दसवीं पास से लेकर के बारहवीं पास और ग्रेजुएट पास, इन सभी क्वालिफाइड कैंडिडेट्स के लिए वैकेंसी है। तो अगर आपके पास में इनमें से कोई भी एक क्वालिफिकेशन है, मान लीजिए अगर आप केवल दसवीं पास भी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। कुल पदों की संख्या अट्ठानवे हजार से अधिक है, लगभग एक, एक लाख पद यहाँ पर है। ठीक है, दोस्तों यहाँ पर आवेदन जो है 6 दिसंबर से 31 दिसंबर तक चलेंगे। यह रहा लिंक अप्लाई करने का नोटिफिकेशन के साथ। नोटिफिकेशन दोस्तों आपके सामने है, यहाँ पर आपको भर्ती की पूरी जानकारी दी गई है। ड्राफ्ट नोटिफिकेशन को आप चेकआउट कीजिएगा। यहाँ पर आपको पोस्टमैन, मेल गार्ड, एमटीएस इन तमाम पदों की भर्ती की जानकारी दी गई है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दूसरे नंबर की भर्ती की ओर, जो कि निकाली जा रही है एलआईसी की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, life insurance corporation of India LIC की तरफ से आ चुकी है नई भर्ती। दोस्तों यहां पर आपको बता दें assistant administrative officer double AO की वैकेंसी है और असिस्टेंट की वैकेंसी है। यहां पर लगभग 500 से अधिक वैकेंसी है। तो यहां पर वैकेंसी डिटेल्स में आप चेकआउट कर सकते हैं। यहां पर अलग अलग सबसे अलग अलग डिसिप्लिन वाइज वैकेंसी है। तो एओ की जो सीए की वैकेंसी है, एक्चुरियल की वैकेंसी है, लीगल की है, राजभाषा की है, आईटी की है। ठीक है, वहीं दोस्तों आवेदन जो है केवल आपको ऑनलाइन करना होगा। ऑल इंडिया की जो कैंडिडेट्स है मेल और फीमेल सभी अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन का जो प्रोसेस है उसमें सबसे पहले आपकी लिखित परीक्षा होगी, उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। जॉब लोकेशन पूरे भारत की है। एज लिमिट जो है 21 से 35 साल तक की है। तो अगर आपकी एज है 21 से 35 तो अप्लाई जरूर कीजिएगा। उसके अलावा आयु सीमा में छूट है सरकार के नियम अनुसार। आवेदन शुल्क जो है अदर्स के लिए 700 है, S C S T P W के लिए जो है पिचासी रुपए है। पेमेंट जो है आपको ऑनलाइन करना होगा, किसी भी माध्यम से आप करा सकते हैं। क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो यहाँ पर सभी ग्रेजुएट पास कैंडिडेट्स अप्लाई कर पाएंगे। B A, B com, B S C, B B tech pass के लिए भर्ती है। ठीक है, आवेदन जो है दिसंबर से जनवरी तक चलेंगे 2023 तक। ठीक है, ये रहा लिंक अप्लाई करने का नोटिफिकेशन के साथ में। अधिक जानकारी के लिए आप नोटिफिकेशन को चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं एक और शानदार बम्पर भर्ती की जो निकाली जा रही है केंद्रीय विद्यालय संगठन की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, केवीएस की तरफ से भी आ चुकी है बम्पर वैकेंसी। तो केंद्रीय विद्यालय संगठन केवीएस की तरफ से दोस्तों ये जो भर्ती निकाली जा रही है 13,400 से अधिक पदों पर नई भर्ती है। दोस्तों वैकेंसी डिटेल्स में आप चेकआउट कर सकते हैं कि कौन कौन से पदों में कितनी वैकेंसी यहां पर जारी की गई है और उनके लिए क्वालिफिकेशन क्या रखी गई है। तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं पोस्ट पोस्ट वाइज आप देख सकते हैं असिस्टेंट कमिश्नर की वैकेंसी बावन है, पीजी और बीएड के लिए वैकेंसी है। प्रिंसिपल की जो वैकेंसी है दो सौ उनचालीस पदों पर है, पीजी और बीएड के लिए वैकेंसी है। वाइस प्रिंसिपल की भी वैकेंसी है, यहाँ पर पीजीटी की भर्ती है, टीजीटी की भर्ती है। सबसे ज्यादा यहाँ पर प्राइमरी टीचरों के पदों पर भर्ती है, 6400 से अधिक पद है, जिसके लिए बारहवीं क्लास पास कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर टीचिंग के अलावा नॉन टीचिंग पदों पर भी भर्ती है, जैसा कि आप देख सकते हैं लाइब्रेरियन की वैकेंसी है, फाइनेंस ऑफिसर की वैकेंसी है, असिस्टेंट इंजीनियर सिविल की वैकेंसी है, एएसओ की है, यूडीसी की है, एलडीसी की है, हिंदी ट्रांसलेटर की है और स्टेनोग्राफर की वैकेंसी भी है। तो अगर आप बारहवीं पास भी हैं बिना बीएड के तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। वहीं दोस्तों इनके आवेदन जो है केवल आपसे ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। सिलेक्शन का जो प्रोसेस है उसमें सबसे पहले आपका एग्जाम होगा, उसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा, उसके बाद इंटरव्यू होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे। सैलरी आपको पैंतीस हजार चार सौ से एक लाख बारह हजार चार सौ रुपये पर मंथ मिल रही है। एज लिमिट जो है अठारह से चालीस साल यहाँ पर रखी गई है। तो अगर आपकी एज है अठारह से चालीस तो अप्लाई कीजिएगा। इसके अलावा आयु सीमा में छूट भी है रिजर्व कैंडिडेट्स को।
एप्लीकेशन फीस जो है जनरल ओबीसी के लिए एक हज़ार है, S C S T P W के लिए बिल्कुल फ्री है। पेमेंट जो है दोस्तों आपको ऑनलाइन करना होगा। दोस्तों इसके आवेदन आप देख सकते हैं पांच दिसंबर से छब्बीस दिसंबर तक चलेंगे। तो आवेदन जो है पांच दिसंबर से शुरू हो रहे हैं। यहां से आप क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं और यहां से दोस्तों आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। यहां पर नोटिफिकेशन में आप आएंगे तो आपको भर्ती की पूरी जानकारी दे रखी है, जैसा कि आप यहां पर आकर के चेकआउट कर सकते हैं। तो नोटिफिकेशन में दोस्तों आपको पूरी जानकारी दी गई है, आप इस नोटिफिकेशन को चेकआउट कीजिएगा। आप यहां पर देख सकते हैं अलग अलग पदों के अकॉर्डिंग यहां पर कैटेगरी वाइज वैकेंसी की पूरी जानकारी है विस्तार के साथ में। आगे बढ़ते हैं एक और नई भर्ती की ओर जो निकाली जा रही है ऑयल इंडिया की तरफ से। जी हां दोस्तों, ऑयल इंडिया लिमिटेड की तरफ से आ चुकी है नई भर्ती। यहां पर जो पद जारी किए गए हैं ग्रेड थर्ड के पद हैं, ग्रेड फोर्थ के पद हैं। टोटल वैकेंसी जो है पैंतीस है, जिसके आवेदन केवल आपसे दोस्तों ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। ऑल इंडिया के जो कैंडिडेट्स है मेल और फीमेल सभी अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी की बात की जाए तो छब्बीस हजार छह सौ से एक लाख पैंतालीस हजार रुपए पर मंथ आपको सैलरी मिल रही है। सिलेक्शन का जो प्रोसेस है वो केवल आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, सीबीटी बेस आपका एग्जाम लिया जाएगा। एज लिमिट जो है अठारह से तैंतीस साल है। आयु सीमा में छूट है सरकार के नियम अनुसार। वहीं आवेदन शुल्क जो है जनरल ओबीसी के लिए दो सौ है, एससी एसटी पीडब्ल्यू और ईडब्ल्यूएस के लिए बिल्कुल फ्री है। पेमेंट जो है जनरल ओबीसी के कैंडिडेट्स को दो सौ रुपए का ऑनलाइन करना होगा। वहीं क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो दसवीं, आईटीआई, डिप्लोमा, डिग्री पास इन सभी के लिए भर्ती है। ठीक है दोस्तों, इसके आवेदन जो है पच्चीस नवंबर से छब्बीस दिसंबर तक चलेंगे। यह रहा लिंक अप्लाई करने का नोटिफिकेशन के साथ। आगे बढ़ते हैं एक और नई भर्ती की ओर जो निकाली जा रही है ओ ओ डबल एस सी की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, ओ डबल एस सी की तरफ से आ चुकी है नई वैकेंसी जो कि अलग अलग डिपार्टमेंट से है, जिसमें वाटर सप्लाई डिपार्टमेंट भी शामिल है। जी हाँ दोस्तों, जल विभाग की तरफ से भी भर्ती है, जिसमें जूनियर इंजीनियर और एटीओ के पद शामिल है। ठीक है, एक हज़ार दो सौ पच्चीस पदों पर ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसके आवेदन केवल आपसे ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। सिलेक्शन का जो प्रोसेस है दोस्तों, उसमें आपके सबसे पहले लिखित परीक्षा होगी, उसके बाद आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे। सैलरी आपको पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ मिलेगी। एज लिमिट जो है अठारह से अड़तीस साल तक की है। आयु सीमा में छूट है सरकार के नियमानुसार। ओ एस एस सी की जॉब लोकेशन है और क्वालिफिकेशन दसवीं, बारहवीं, I T I, diploma, degree pass के लिए भर्ती है। दोस्तों इसके आवेदन जो है ग्यारह नवंबर से दस दिसंबर तक चलेंगे। यह लिंक अप्लाई करने का नोटिफिकेशन के साथ। वहीं दोस्तों आधार कार्ड की तरफ से भी आ चुकी है नई भर्ती। जी हां दोस्तों, unique identification authority of India UIDAI यानी कि आधार कार्ड की तरफ से भी बम्पर वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। तो दोस्तों यहां पर जो पद हैं वो आप देखते हैं, आरओ के पद हैं, एसओ के पद हैं, डिप्यूटी डायरेक्टर के पद हैं, सीनियर अकाउंट ऑफिसर के पद हैं, डबल ए के पद हैं और डाइंग डायरेक्टर के हैं, अकाउंटेंट के हैं, स्टेनोग्राफर के हैं, असिस्टेंट के पद हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है, जिसके आवेदन आप चाहें तो ऑनलाइन या ऑफलाइन भी कर सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया की ये भर्ती है। ठीक है, सैलरी आपको इस पर रूल्स मिलेगी आधार कार्ड के अनुसार। और दोस्तों जॉब लोकेशन जो है पूरे भारत की है। एज लिमिट जो है अठारह से छप्पन साल है। एप्लीकेशन फीस बिल्कुल फ्री है सभी कैंडिडेट्स के लिए। क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो दसवीं, बारहवीं, आईटीआई, डिप्लोमा, डिग्री पास और पोस्ट ग्रेजुएट पास भी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। वहीं दोस्तों इस भर्ती के लिए जो सिलेक्शन का प्रोसेस है उसमें आपकी कोई भी परीक्षा नहीं होगी। एज पर रूल्स आपका सिलेक्शन होगा, सीधी भर्ती है। आवेदन शुरू हो चुके हैं, यहाँ पर क्लिक करके आप अप्लाई भी कर सकते हैं। वहीं दोस्तों एक और नई भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया है जो कि वेस्ट सेंट्रल रेलवे की तरफ से है। जी हाँ दोस्तों, अप्रेंटिस के पदों पर बम्पर वैकेंसी आ चुकी है। दो पद यहाँ पर जारी किए गए, जिसके आवेदन केवल आपसे ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। ऑल इंडिया की ये भर्ती है। सिलेक्शन का जो प्रोसेस है उसमें केवल आपका मेरिट के आधार पर सिलेक्शन किया जा रहा है। सैलरी आपको दस हजार रुपये पर मंथ मिलेगी। वेस्ट सेंट्रल रेलवे की जॉब लोकेशन है। एज लिमिट जो है पंद्रह से चौबीस है। आईसीयू में छूट है सरकार के नियमानुसार। वहीं आवेदन शुल्क जो है जनरल ओबीसी के लिए सौ रुपये है, S C S T ex serviceman के लिए फ्री है। पेमेंट आपको ऑनलाइन करना होगा। क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो यहाँ पर दसवीं और आईटीआई पास के लिए भर्ती है। वहीं दोस्तों इसके आवेदन जो है अठारह नवंबर से सत्रह दिसंबर तक चलेंगे। मेरा लिंक अप्लाई करने का नोटिफिकेशन के साथ। चलिए दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं एक और नई भर्ती की जो निकाली जा रही है टाटा मोटर्स की तरफ से। जी हां दोस्तों, टाटा मोटर्स की तरफ से भी नया ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है बम्पर भर्तियों का। यहां पर आप देख सकते हैं आठ हजार से अधिक पद जारी किए गए हैं। कस्टमर सपोर्ट सर्विस की वैकेंसी है, अकाउंटेंट की है, सेल्स की है, सिक्योरिटी बॉय की है, हेल्पर की है, काफी सारे पद यहां पर है। आवेदन आपसे केवल ऑनलाइन ही मांगे जा रहे हैं, ठीक है। सिलेक्शन का जो प्रोसेस है उसमें केवल आपका यहाँ पर इंटरव्यू के बेसिस पे सिलेक्शन होगा, आपकी कोई भी परीक्षा कोई भी एग्जाम नहीं होगा, सीधी भर्ती है। सैलरी आपको अठारह हजार से बयालीस हजार रुपए प्रतिमाह मिल रही है। जॉब लोकेशन पूरे भारत की है और पूरे भारत से सभी लड़के और लड़कियां मेल फीमेल अप्लाई कर सकते हैं। ऑल इंडिया की वैकेंसी है, ठीक है। एज लिमिट जो है अठारह से पचास साल तक की है। एप्लीकेशन फीस बिल्कुल फ्री है सभी कैंडिडेट्स के लिए। क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो दसवीं, बारहवीं और ग्रेजुएट पास सभी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप डिप्लोमा पास है, इंजीनियरिंग पास है तो अप्लाई कर सकते हैं। यह रहा लिंक अप्लाई करने का नोटिफिकेशन के साथ। आगे बढ़ते हैं दोस्तों एसबीआई की नई भर्ती की ओर जो निकाली जा रही है एसबीआई लाइफ की तरफ से। जी हां दोस्तों, एसबीआई लाइफ की तरफ से फाइनली इंश्योरेंस एडवाइजर की पोस्ट पे नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। मल्टीपल jobs है जिसके आवेदन केवल आपसे ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। सिलेक्शन का जो प्रोसेस है उसमें केवल आपका इंटरव्यू होगा और यहाँ पर सैलरी आपको इस पर रोज मिल रही है। ऑल इंडिया की वैकेंसी है। एज लिमिट जो है अठारह से पचपन साल तक की है। एप्लीकेशन फीस जो है यहाँ पर नहीं ली जा रही है, ठीक है। क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो केवल दसवीं पास के लिए भर्ती है। यह रहा लिंक अप्लाई करने का नोटिफिकेशन के साथ। आगे बढ़ते हैं दोस्तों आरपीएफ की बम्पर वैकेंसी की ओर जो कि निकाली जा रही है रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स रेलवे सुरक्षा बल की तरफ से। जी हां दोस्तों, यहां पर जो है कांस्टेबल और एसआई सब इंस्पेक्टर की भर्ती है। दस हजार से अधिक पद यहां पर जारी किए गए। आवेदन केवल आपको ऑनलाइन करना होगा। ऑल इंडिया के कैंडिडेट जो है मेल और फीमेल सभी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों सिलेक्शन का जो प्रोसेस है उसमें सीबीटी बेस्ड एग्जाम होगा, उसके बाद पीएमटी होगा, उसके बाद पीटी, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, उसके बाद मेडिकल एग्जाम होगा। यहाँ पर आपका पूरा पैटर्न लिखा गया है, आप देख सकते हैं पैटर्न दिया गया है पूरा का पूरा। फिजिकल टेस्ट क्या होगा आपका, दौड़ कितनी होगी, पूरी जानकारी है। सैलरी आपको इक्कीस हज़ार सात सौ से पैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ मिल रही है। एज लिमिट जो है अठारह से पच्चीस साल है। क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो दसवीं, बारहवीं और ग्रेजुएट पास के लिए भर्ती है। आवेदन शुरू हो चुके हैं, ये रहा लिंक अप्लाई करने का। तो दोस्तों ये थी आज की बम्पर भर्तियों की जानकारी। इन भर्तियों को लेकर के कोई भी सवाल है तो कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।